वेक निमा में बदल गयावां रोटी ठंडी खा लेनावां गंदे कपड़े पा लेनावां फुसा सारा पी जानावां हर दुख ते लबसी जानावां सारियां गल्ला चर लेनावां ठंडा होका भर लेनावां पर किसे नू कुझ नहीं दस्दा हर वेले में रेंदा हस्दा अंदर चाती कोई ना पावे दुख तेरा मैंनू खाई जावे तेरे बाच मैंनू कोई ना पुचदा हुनते मैं किसे नाल नी रुस्दा वेक नी मा मैं बदल गयावां मा से महबबत करो क्योंके मा की परेशानी देख कर अल्ला ने सफ़ा मर्वा को हज का रुकन बना दिया लबूं पे उसके बद्दौा नहीं होती बस एक मा है जो कभी ख़फा नहीं होती मा वो हसी है जिनसकी दौाओं में अल्ला की रहमत बरसती है ये काम्याबियां इज्जत ये नाम तुम से है खुदा ने जो भी दिया मुकाम तुम से है जहां जहां है मेरी दुश्मनी सबब मैं हूँ जहां जहां है मेरा एतराम तुम से है मेरे रब ने माँ को ऐसा रुद्बा दिया मुहबब से माँ को देखने को इबादत बना दिया सारी रात सोते हुए मैंने जन्नत की सेर की सुबह जो आँख खुली तो देखा सर माँ के कदमों में था हजरत अली रजियल्ला ताना अन्हा फरमाते हैं अपनी जबां की तेजी उस माँ पे मत चलाओ जिसने तुमें बोलना सिखाया दोस्तो एक दिन मैंने अपनी माँ से पूछा जिनकी माँ नहीं होती उनके लिए दुआ कौन करता है माँ बोली तर्या अगर सूख पी जाए तो रेज से नमी नहीं जाती माँ की एक आदत खुदा से बहुत मिलती है दोनों ही माफ कर देते हैं अल्ला ताला का अपने बंदूं के लिए सबसे खुब्सूरत तफ़ा जानते हैं अब दोस्त क्या है सबसे खुब्सूरत तफ़ा अल्ला पाक की तरफ से मा है दोस्तो माँ की दुआ वक्त तो क्या नसीब भी बदल देती है लोग कहते हैं कि किसी एक के चले जाने से जिन्दगी रुक नहीं जाती लेकिन ये कोई नहीं जानता कि लाखों के मिल जाने से भी उस एक माँ की कमी पूरी नहीं हो सकती दोस्तो माँ एक ऐसा बैंक है जहां आप हर एसास और दुख जमा कर सकते हैं मा के जो गरीब होते हैं दुश्मन भी उनके हबीब होते हैं मा जिनके पास होती है वो लोग कहां गरीब होते हैं मा जिनकी जिन्दा होती है वो बहुत खुशनसीब होते हैं अल्ला पाग सबकी माओं को सलामत रखे आमीन